बिस सितंबर दो हजार साथ को एहमदाबाद हवाई अड़े पर अमरीका से एक हवाई जहाजा पहुचा तब अटलांटी सियान प्रत्वे पर पहुचने जैसी उत्तेजना होई थी उसमें था गुजरात का गौरव, भारत की शान और पूरे विश्व की बेटी सुनिता विल्यम्स महिलाए किसे भी क्षेत्र में पीछे नहीं है वह उच्च से उच्च पद पर आसिन तो है ही परंपराओं की बेड़ी को तोड़ कर अपने अस्तित्व को साकार रूप देने की ख्षमता आज की नारी में है युवा पेड़ी की गौरव शालिप परंपरा में अंतरिक्स पर अपना अस्तित्व स्तापित कर चुकी भारतियम महिला कल्पना चावला के बाद सुनिता विल्यम्स का नाम जुड़ा है सुनिता ने भारत की प्रतिष्ठा को गौरवानवित किया और सफल होकर वापस आई हमारे देश के हरियाना प्रांत के करनाल चहर की कल्पना चावला को प्रथम महिला अंतरिक्स यात्री होने का सन्मान मिला था हमारे राकेश शर्मा भी भारतिय अंत्रिक्ष यात्री हैं दुख की बात यह हुई कि कल्पना चावला होसले की बुलंदी को छूकर हमारी कल्पना बन गई कल्पना के स्वपन को और खुद के दिवा स्वपन को लक्ष बना कर सुनिता विल्यम्स आज इस मुकाम तक पहुची है सुनिता का भारतिय होना हमारे लिए गर्व की बात है उनके नाम के पीछे विल्यम्स लगता है तो फिर भारतिय या गुजराती कैसे यह हमारे मन में प्रश्ण उठता है सुनिता भारतिय नागरिक नहीं है परंतु उनका मूल गुजरात से जुड़ा है उनके पीता दीपक भाई पंड्या का जन्म गुजरात के महसाना जिले के जूला संगाहों में हुआ था उन्होंने आधी जिंदगी गुजरात में बिताई एहमदाबाद में माध्यमिक शिक्षा उच्च शिक्षा प्राप्त की डाक्टरी सेवा देकर 1960 में सदा के लिए अमरीका गए वे मैसाचु सेट्स के काल माउथ में प्रसिद्ध नियूरो सरजन थे उन्होंने उर्सबाईन बौनी नामक युगोसलावियन योती से शादी की पिता दिपक पंडिया और माता ओर्सबाईन के जय, दीना और सुनिता तीनों संतान में सुनिता सबसे छोटी है सुनिता का जन्म 19 दिसंबर 1965 इसवी को ओहियो अमरीका में हुआ था मुक्त वातावरन में पली सुनिता में साहसिक वृत्तियां उभर सकी सुनिता बचपन से ही दौड, स्विमिंग, घुड दौड, बाइकिंग, स्नोबोरिंग, धनुर विद्ध्या जैसे साहस भरे खेलों में भाग लेती थी वह महनती थी, शिक्षकों की चहती थी, घरवाले उसे प्यार से सुनी कहते थे छे साल की सुनी ने अमरीकी यात्री नील आमस्ट्रॉंग को चांद की धर्ती पर उतरते देखा था तब से मन में निश्चे कर लिया था कि मुझे कुछ ऐसा कर दिखाना है बच्पन का संकल्प उसने साकार किया, उसकी हाई स्कूल की शिक्षा मैसाचु सेट्स से हुई युनाइट स्टेट्स नेवल अकाद्मी मैरिलेंड से भौत एक विज्ञान में सनातक किया Engineering Management Florida Institute of Technology 1995 में बाद में अनुस्दा तक किया इसके पहले 1987 में नेवल अकाद्मी के व्यावसाइक अनुभव के लिए जुड़ी जहां साहस और श्रम की प्रवृत्तियों का महत्व था इसके बाद नेवी में Aviation Training अमरिका में कमिशन अधिकारी Basic Divine Officer का पद मिला हेलिकॉप्टर प्राशिक्षन प्राप्त किया परिक्षन के बाद Officer In Charge बन गई सुनिता को United States Naval Test Pilot Course के लिए चैनित किया गया पाइलिट बनने की सिद्धी को प्रथम कदम माना अंतरिक्ष पर जाने की तिवर इच्छा थी इसलिए हिम्मत नहीं हारी और नासा जाने में सफल हुई तब से आज तक सुनिता नासा में कारेरत है 1998 में अंतरिक्ष यात्री कारेक्रम में ब्वितीय प्रयास में चैन हुआ दुनिया में हजारों वैज्यानिक और पाइलिट हैं पर अंतरिक्ष यात्री केवल सौ है सुनिता ने खास मित्र और सहाध्याई माईकल विलियम्स से शादी की और सुनिता पंड्या से सुनिता विलियम्स बनी माइकल विलियम्स ने सुनिता की सिध्धी में साथ दिया सुनिता को अंतरिक्षपरी बनाने में कलपना चावला ने ही प्रिर्णास्त्रोत का काम किया है पिछले आठ वर्षों में अंत्रिक श्यात्रा पर जाने वाली भारतिय मूल की दूसरी महिला की सकुषल वापसी से लूगों ने राहत की सांस ली अपनी वापसी के समय उन्होंने कहा था नासा के अभियान में कल्पना के साथ काम करना बेहद सुखद अनुभव था हम दोनों की रूची काफी अलग थी लेकिन भारतिय होना हमें एक सूत्र में पिर होता था हम दोनों को भारतिय संगीत से बेहद लगाव था कल्पना से मुझे काफी कुछ सीखने को मिला जून 1998 में सुनिता को नासा के लिए चैनित किया गया अगस्त 1998 में उन्होंने नासा में प्रशिक्षन प्रारंब कर दिया कडे प्रशिक्षन के बाद सुनिता खुद अंतरिक्ष यात्रा के लिए तयार हो गई सुनिता बताती है अन्तरिक्ष स्पेश टेशन में जिंदगी आसान नहीं है खाने से लेकर नहने तक यहां सब कुछ कटिन है लोटने में मुश्किल होती है आरंब में चलने फिरने में दिक्कत होती है हड्डियां कमजोर हो जाती है दिमाग तयार होने में समय लगता है सुनेता ने खुद को अंतरिक्ष प्रशिक्षन लेकर तयार किया वैग्यानिक तक्नीकी भरे व्याख्यान, रूस में रहकर अंतरिक्ष कारिक्रम तथा उनके यान आधी के बारे में जानकारी प्राप्त की उनके गोता खोरी में अनुभव होने वाले भार हिंता से स्पेस वाक प्रशिक्षन में सहायता प्रदान की अंतरिक्ष यात्रा के संदर्भ में बहुत से वैग्यानिक जानकारियां और मुश्किलों के बारे में जाना वे अंतरिक्ष के संभवित खत्रों से खेलने के लिए पूर्ण तह तयार हो चुकी थी सुनिता पूरी तयारी के लिए नौ दिन पानी के अंदर भी रही प्रशिक्षन खत्म होने में करीब आठ साल लगे डिस्कवरी अभ्यान फ्लोरिडा से कैनेडी स्पेस सेंटर से फ्लाइट इंजिनियर के तौर पर डिस्कवरी मिशन में शामिल होने के बाद 10 दिसंबर 2007 अटलांटिस अंतरिक्ष यान से सुनिता स्पेस स्टेशन पहुँची 17 दिसंबर को अंतरिक्ष में चहल कदमी की प्रित्वी से 360 किलोमीटर की दूरी पर कक्षा में स्थित आंतराश्रिय अंतरिक्ष स्टेशन की गती प्रती घंटे 27,744 किलोमीटर थी यह अड़ा प्रती दिन प्रित्वी के 15.7 चक्कर काड़ता था अर्थाज सुनिता ने प्रित्वी के 2967 चकर अपने अंतरिक्ष परवास में लगाएं इस अभियान में सुनिता ने 29 घंटे 17 मिनट तक स्पेस वॉक करके अंतरिक्ष में रिकॉर्ड बनाया इससे पहले अप्रिल माह में 4 घंटे 24 मिनट में मैरेथान जीतने वाली पहली अंतरिक्ष यात्री बन चुकी है अंतरिक्ष के बौस्टन मैराथान में साढ़े 4 घंटे में 42 किलो मीटर का सफर काटने वाली प्रथम अंतरिक्ष यात्री हुई सुनिता ने अंत्रिक्ष में 188 दिन और 4 घंटे के शैनोन ल्यूसिक का रिकॉर्ड तोड़ा मेरा 6 मैने तक रहने का अनुभव है कि यहां व्यायाम करना बहुत आवश्यक है ताकि मास पेशियों और हड्डियों की शक्ती बनाय रखी जा सके शरीर को लचिला बनाय रखा जाए जबबन भोजन, भार हींता, शरीर के लचिलेपन तीवरगती से खत्म होना मास पेशियों और हड्डियों को तेज शती जैसी समस्याए थी सुनिता ने अंतरास्ट्रिय अंतरिक्ष कैंद्र में 6 महिने के प्रवास के दौरान कई बहत्वपूर्ण कार्य किये जैसे यूमन लाइफ साइंस, फिजिकल साइंस, प्रित्वी का निरिक्षण, शिक्षा और टेक्नोलोजी डेमोस्ट्रेशन जैसे विशयों पर काम किया इसके अलावा सुनिता ने इस दौरान जमा किये गए ब्लड सैंपल, निरिशन से संबंधित अनुसंधान कर रहे वैज्यानी को तक पहुँचाए यहाँ पर सबसे बड़ी बात मुझे यह लगती है कि हमारी प्रित्वी कितनी शानदार है दुनिया को अलग नजरिय से देखने का मौका और यहाँ अंतरद्रिश्टी मिलती है कि अपने ग्रह को कैसे आने वाली पीडियों के लिए बच्चाए अंतरिक्ष मिल जुलकर काम करने की बड़िया जगा है और यहाँ आकर ऐसा लगता है कि हम प्रुत्वी पर क्यों विवादों में उलजे रहते हैं नई दिल्ली के अमरीकी सेंटर में अंतरिक्ष यान जब भारत पर से गुजरा तब विडियो कान्फरेंसिंग के दोरान सवालों के जवाब देती सुनिता ने कहा यहाँ से विश्व सीमाओं में बटा नजर नहीं आता यहाँ से सिर्फ दिखता है हमारा सुन्दर ग्र सुन्दर ग्रामिन इलाके, सुन्दर पहाड और आस्मानी रंग के सुन्दर महासागर हरे मैदान और अनिक रंगों में जमीन दिखाए दे रही थी यह द्रश्य बहुत मनोहर था 19 जून 2007 को स्पेस शटल अट्लांटिस सुनिता समेच साथ अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर धर्ती की ओर रवाना हुआ पूरा विश्व सुनिता की सकुषल वापसी के लिए प्रार्थना कर रहा था 194 दिन 18 घंटे और 58 मिनिट अंतरिक्ष में बिताकर रिकार्ड बनाकर सुनिता की वापसी 22 जून 2007 को हुई सुनिता के आश्चर्य जनककार्य से भारतियों और गुजरातियों का सर उंचा हुआ हम कह सकते हैं कि यदि नारी को सरवोचिस्तान पर बिठाना है तो सुनिता की तरह साहसी और महत्वकांशी बनना होगा कि यद्टेव है जुँ उर्क एलग जब महत्वकांशी यद्ट